हेलो, आज की वीडियो में हम करेंगे शट डाउन और continue decision according to marginal costing. कि हो सकता है कि कंपनी के पास जो है वो दो, दो, तीन, चार, पाँच, हो सकता है कि कुछ जो है वो फैक्ट्रीज हैं, ब्रांचेज हैं, और ऑर्गेनाइजेशन को, कंपनी को ये डिसाइड करना है कि उन डिफरेंट ब्रांचेज में से किसी ब्रांच को बंद किया जाए या चलाया जाए, कि उसको शट डाउन करना है या कंटिन्यू करना है, उससे रिगार्डिंग Decision लेना है। तो उसमें Marginal Costing हमें हेल्प कर सकती है, ऑर्गेनाइजेशन को हेल्प कर सकती है कि जिससे वो डिसाइड कर सके कि उस ब्रांच को, उस पर्टिकुलर फैक्ट्री को बंद किया जाए या चलाया जाए। तो उससे रिलेटेड हम एक न्यूमेरिकल आज की वीडियो में करेंगे, जिसमें हम कंपनी को सजेस्ट करेंगे कि कंपनी को वो फैक्ट्री को चलाना है या बंद करना है। तो क्वेश्चन क्या है हमारे पास, a company with its head office in Delhi has two factories situated at different stations A and B. की अलग-अलग स्टेशंस पर जो है वो दो फैक्ट्रीज हैं, एक फैक्ट्री ए और दूसरी factory B. And the data related to the two factories are as under. दोनों फैक्ट्रीज के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है, factories A and B. Contribution margin ratio 40% and 50%, traceable fixed cost one lakh, twelve lakh fifty thousand and ten lakh fifty thousand, sales thirty six lakh twenty five thousand and nineteen lakhs. तो ये इंफॉर्मेशन जो है वो दोनों फैक्ट्रीज के बारे में दी हुई है। तो फिक्स्ड कॉस्ट आपको बताइए, ट्रेसेबल फिक्स्ड कॉस्ट लिख दिया तो कंफ्यूज करने होने की कोई बात नहीं है, जस्ट फिक्स्ड कॉस्ट के बारे में ही इंफॉर्मेशन है। ये हमारे पास सेल्स के बारे में इंफॉर्मेशन है। And what is contribution margin ratio? Contribution margin ratio that means contribution ratio भी आप उसको बोल सकते हैं, and that is your PV ratio, की जिसको हम पीवी रेशो बोलते हैं कि सेल्स का कितना परसेंट जो है वो कंट्रीब्यूशन है। तो वही यहाँ पर इसने उसका दूसरा नाम लिख दिया है कि contribution margin ratio. Contribution margin ratio. तो इस तरह का जब भी थोड़ा सा अगर कुछ अलग से लिखी हुई आती है टर्म्स, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, उसको समझने की कोशिश करनी है कि वो किससे मिलती जुलती है या किसके बारे में हो सकती है। तो कंट्रीब्यूशन मार्जिन रेशो का मतलब है कि कंट्रीब्यूशन मार्जिन कितना परसेंट है सेल्स का, तो सेल्स का कितना परसेंट जो है वो है, that is PV ratio. तो इसको हम पीवी रेशो भी कह सकते हैं, कंट्रीब्यूशन रेशो भी कह सकते हैं। तो ये हमारी कंट्रीब्यूशन रेशो है। अगर सेल्स का इतना परसेंट कैलकुलेट कर लिया जाएगा तो हमारे पास कंट्रीब्यूशन आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो इंफॉर्मेशन उसमें वो हमसे पूछ रहे हैं, वो या कह रहे हैं हमें कैलकुलेट करने के लिए, the head office expenses amounts to rupees 2 lakh. Head office expenses amounts to rupees 2 lakh कि हेड ऑफिस के जो एक्सपेंसेस हैं वो 2 लाख रुपीस के हैं, और you are required to analyse the data and state which of the factories should be close down. कि आपको जो है वो पूछ रहा है कि आप बताएं कि कंपनी के इस जो डाटा है, इस डाटा को आप एनालाइज करें और उसके बाद बताएं कि कंपनी को जो है वो कौन सी फैक्ट्री को जो है वो बंद करना चाहिए। Analyse the data and state which of the factories should be close down, कि आप इसको एनालाइज कर लें और एनालाइज करने के बाद ये बताएं कि कौन सी फैक्ट्री को जो है वो कंपनी को बंद करना चाहिए। अब उसके बाद दूसरी चीज भी कह रहा है कि if the factory which Uh, which you have recommended for the closure desires to continue operation, what increase in sales target is necessary? कि इन केस की आप कह रहे हैं कि uh, किसी एक फैक्ट्री को बंद कर दिया जाए, चाहे फैक्ट्री ए को या फैक्ट्री बी को जो है वो बंद कर दिया जाए, तो अगर आपने उसको सजेस्ट किया बंद करने के लिए, बट कंपनी अगर चाहती है कि वो जो इस फैक्ट्री को आपने सजेस्ट किया बंद करने के लिए, अगर कंपनी उसको चलाना चाहती है तो उसको अपनी सेल्स में जो है वो सेल्स टारगेट में कितना इंक्रीज करना पड़ेगा ताकि जो है वो फैक्ट्री चलाई जा सके। तो जैसे आपको आ, पता है कि जिसका जो है वो कंपनी अपनी जो है वो कॉस्ट को रिकवर नहीं कर पाएगी, उस कंपनी को जो है कंपनी बंद कर देना चाहिए कि जैसे अपनी कॉस्ट भी कवर नहीं हो पा रही है तो कंपनी उस फैक्ट्री को बंद कर दे। बट अगर वो कॉस्ट को कवर कर पा रही है, यानी कि नो प्रॉफिट नो लॉस की सिचुएशन पर है, तब उसको आप फर्दर कंटिन्यू कर सकते हैं। तो no cost, no profit no loss, that means break even point कि इन केस की अगर हम जो है वो किसी फैक्ट्री के बारे में बता रहे हैं कि इस फैक्ट्री को बंद कर दिया जाए, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले वो फैक्ट्री के बारे में देखना पड़ेगा कि कौन सी फैक्ट्री अपनी कॉस्ट को भी रिकवर नहीं कर पा रही है। उस फैक्ट्री को बंद करने के लिए हम यहाँ से फर्स्ट पॉइंट के लिए आंसर निकाल सकते हैं। और सेकंड के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें देखना पड़ेगा कि उसकी break even point, break even point कितना है, तो ब्रेक इवन पॉइंट के लिए उसको कितनी number of units extra sale करनी पड़ेंगी, तो वो यहाँ से जो है वो सेकंड पार्ट के लिए हमें ब्रेक इवन कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो अब इसको सॉल्व कर लेते हैं क्वेश्चन को। तो profitability statement factory A and factory B, contribution margin ratio question में आपके पास दी हुई थी 40% एंड 50%, सेल्स भी आपके पास दी हुई थी 36 लाख 25,000 एंड 19 लैक्स। ये जो इन्फॉर्मेशन है हमारे पास दी हुई थी कंट्रीब्यूशन के बारे में, सेल्स के बारे में, तो ये हमने दोनों लिख लिए हैं। फिक्स्ड कॉस्ट को हम बाद में कंसिडर करेंगे क्योंकि Marginal Costing के अकॉर्डिंगली कर रहे हैं, तो हम सेल्स के बाद जो है वो कंट्रीब्यूशन निकाल लेते हैं। तो कंट्रीब्यूशन के लिए मैंने बताया था कि ये कंट्रीब्यूशन मार्जिन रेशियो है, that means कि अगर सेल्स को आप इस कंट्रीब्यूशन मार्जिन रेशियो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास जो है वो कंट्रीब्यूशन आ जाएगा। तो thirty six lakh twenty five thousand को अगर का फोर्टी परसेंट अगर आप निकालते हैं that is fourteen lakh fifty thousand, और नाइनटीन लाख का फिफ्टी परसेंट जो है वो nine, nine lakh fifty thousand जो है वो कंट्रीब्यूशन आ गया। अब कंट्रीब्यूशन आ गया, कंट्रीब्यूशन कैसे निकाला हमने, सेल्स को, सेल्स को मल्टीप्लाई कर दिया कंट्रीब्यूशन मार्जिन रेशियो से। अगर यानी कि पीवी रेशियो भी दी होती है आपको, तो सेल्स को अगर आप पीवी रेशियो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कंट्रीब्यूशन आ जाएगा। कंट्रीब्यूशन आ गया। कंट्रीब्यूशन के बाद क्या है कि उसमें से हम फिक्स्ड कॉस्ट माइनस कर देंगे तो हमारे पास प्रॉफिट आ जाएगा। तो यही हमारे पास स्टेटमेंट होती है, sales, sales minus variable cost that is equal to contribution and contribution minus fixed cost that is equal to profit और लॉस। तो फिक्स्ड कॉस्ट दी हुई है ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड और इसकी है टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो यहाँ पे हमने twelve lakh fifty thousand factory A के लिए और फैक्ट्री बी के लिए टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड और डिफरेंस कैलकुलेट किया तो प्रॉफिट और लॉस। तो यहाँ पर जो है वो कंट्रीब्यूशन जो है वो फोर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड है और फिक्स कॉस्ट जो है वो ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड है। That means contribution ज़्यादा है, फिक्स्ड कॉस्ट कम है, तो कंपनी को प्रॉफिट है ऑफ रुपीज़ टू लाख का। और फैक्ट्री बी में क्या है कि कंट्रीब्यूशन नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड का है और फिक्स्ड कॉस्ट जो है वो टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड की है, यानी कि फिक्स कॉस्ट ज़्यादा है, कंट्रीब्यूशन कम है, दैट मीन्स कंपनी को लॉस है और वो लॉस जो है वो एक लाख रुपए का है। अब यहाँ से सिंपल सी बात है, क्लियर हो गया आपको कि जो फैक्ट्री जो है वो लॉस में है, कंपनी को उस फैक्ट्री को बंद कर देना चाहिए। So as the factory B is not able to meet its own cost, कि उसके अपने जो खर्चे हैं वो एक्सपेंसेस भी पूरे नहीं हो रहे हैं, प्रॉफिट की तो बात ही नहीं है, तो यहाँ पे लॉस हो रहा है कंपनी को, and it is in the loss, it should be close down. क्योंकि अगर हमने जो है वो फर्स्ट पार्ट जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि दोनों फैक्ट्रीज को आप कंपेयर करें और बताएं कि किसको क्लोज करना है किसको शट डाउन करना है, तो क्योंकि ए फैक्ट्री जो है वो प्रॉफिट में है, टू लाख रुपीज़ का प्रॉफिट आ रहा है, बट बी से जो है वो हमारे को एक लाख रुपए का लॉस हो रहा है, तो हमें क्या करना है कि फैक्ट्री बी को बंद कर देना है। तो पहला पॉइंट हमारा क्लियर हो गया। और सेकंड उसने कहा था कि अगर जो फैक्ट्री बंद करनी है, अब हमें फैक्ट्री बी को बंद करने के लिए सजेस्ट कर दिया, बट अगर कंपनी उस फैक्ट्री को चलाना चाहती है तो कितनी जो है उसको सेल इंक्रीज करनी पड़ेगी, तो सेल इंक्रीज करनी पड़ेगी उतनी जिससे जो है वो अपनी कॉस्ट को रिकवर कर सके, उतनी जो है उसको सेल को बढ़ाना पड़ेगा कि जिससे वो उसकी कॉस्ट जो है वो टोटल कॉस्ट जो है वो रिकवर हो जाए। तो इसके लिए हमने क्या करना है कि यहाँ पे ऐसा नहीं कर देना आपने डायरेक्टली कि जी बहुत आसान है कि वन लाख रुपीज़ की अगर सेल बढ़ जाएगी तो जो है वो वन लाख रुपए की सेल बढ़ने से जो है वो नो प्रॉफिट नो लॉस की सिचुएशन में आ जाएगी और कंपनी जो है वो ब्रेक इवन आ जाएगी। नहीं, क्योंकि अगर आप जो है वो एक्स्ट्रा प्रोडक्शन करेंगे तो उस एक्स्ट्रा प्रोडक्शन की कुछ वेरिएबल कॉस्ट एक्स्ट्रा आएंगी, तो इसको बनाने के लिए कुछ कॉस्ट एक्स्ट्रा आएगी, तो आपको डायरेक्ट इसका जो है वो पहले ब्रेक इवन पॉइंट निकालना है, यहाँ से नहीं कर देना इसको सॉल्व। तो ब्रेक इवन पॉइंट निकाल लेते हैं और उसके बेसिस पर कैलकुलेट करेंगे कि कितनी एक्स्ट्रा सेल करनी पड़ेगी। तो ब्रेक इवन पॉइंट के लिए जो आपको पता है क्या फॉर्मूला है, fix cost divided by fix cost divided by PV ratio, fix cost divided by PV ratio, उससे जो है वो रिक्वायर्ड सेल्स आ जाती है हमारे पास। तो यानी कि उसको अगर कंटिन्यू करना है तो उसको अपने लॉस को रिकवर करना पड़ेगा। लॉस को रिकवर करने का मतलब है कि उसको अपना ब्रेक इवन पॉइंट अचीव करना पड़ेगा। और उस कंपनी का ब्रेक इवन पॉइंट क्या है, fix cost divided by PV ratio. Fix cost है कंपनी की टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड, फैक्ट्री की टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड और पीवी रेशियो है फिफ्टी परसेंट, तो ten lakh fifty thousand divided by fifty percent और ये आ जाएगा रुपीज़ ट्वेंटी वन लैक्स। कितना आ गया, रुपीज़ ट्वेंटी वन लैक्स जो है वो रिक्वायर्ड सेल है। दैट मीन्स कि ब्रेक इवन पॉइंट है कंपनी का कि फैक्ट्री का कि एटलीस्ट अगर ट्वेंटी वन लाख रुपीज़ की सेल होगी तब जो है आ, वो factory no profit no loss की सिचुएशन में होगी। तो ट्वेंटी वन लाख रुपीज़ की सेल करनी पड़ेगी। बट एट प्रेजेंट जो कंपनी जो फैक्ट्री है उसकी सेल है नाइनटीन लैक्स की। एट प्रेजेंट कितनी सेल है उसकी, नाइनटीन लैक्स की सेल है उसकी फैक्ट्री बी की। तो उसको जो है वो ट्वेंटी वन लाख तक पहुंचने के लिए टू लाख रुपीस की एडिशनल सेल करनी पड़ेगी जो हमसे पूछा है। तो यानी कि फैक्ट्री बी को अगर कंटिन्यू करना है तो फैक्ट्री बी को टू लाख रुपीस जो है वो एडिशनल सेल करनी पड़ेगी, तब हम उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है वो Marginal Costing के अकॉर्डिंगली हम शट डाउन और कंटिन्यू के डिसीजंस ले सकते हैं। Okay, thank you.